आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hi everyone, the question is what is the harm from the depletion of Earth ozone layer? ठीक है, हमसे क्वेश्चन में पूछा है कि जो हमारी अर्थ की ozone layer है उसकी डिप्लीशन से क्या हार्म होता है। ठीक है, तो देखो सबसे पहले अगर हमने मान लिया ये हमारी क्या है, अर्थ है, इसके बाहर जो हमारा स्ट्रेटोस्फीयर होता है वहाँ पे क्या प्रेजेंट होती है, ozone layer प्रेजेंट होती है। ठीक है, ये हो गई हमारी ozone layer. अब क्या होता है, जो ओजोन है वो किस तरह से बनती है, देखो ओ थ्री, ये हमारे पास यूवी रेज जब इस पर गिरती है तो ये O two plus O radical. अब ये रिएक्शन क्या होती है, कंटिन्यू चलती रहती है। ओ थ्री कभी ओ टू में कन्वर्ट होती है, कभी ऑक्सीजन ओ रेडिकल के साथ मिलकर ओ थ्री बनाता है। ऐसे हमारे पास ये लेयर क्या रहती है, बनी रहती है इस टाइप से। ये होती है हमारी ozone layer. अब क्या होता है, जो हमारे क्लोरोफ्लोरोकार्बन होते हैं यानी कि सी एफ सीज होते हैं, वो क्या करते हैं, इस ओ रेडिकल के साथ, ये जो हमारा ओ रेडिकल है इससे क्या कर लेते हैं, रिएक्ट कर लेते हैं। अब इससे रिएक्ट कर गए तो हमारी ओजोन जो है वो क्या है, बन नहीं पाएगी। ओ टू अब किससे कंबाइन होकर नहीं बना पाएगा। अब ओ थ्री नहीं बन रही है तो ये लेयर जो है वो क्या हो गई हमारे पास, डिप्लीट होना स्टार्ट कर रही है। अब ये लेयर डिप्लीशन पे आ रही है, ये लेयर क्या हो गई है, डिप्लीट होती जा रही है, डिप्लीशन। ठीक है, जो हमारे अर्थ के सराउंडिंग की लेयर जो है वो थिन होती जा रही है। डिप्लीशन से क्या मतलब है, थिन होती जा रही है और होल होता जा रहा है, जिसे हम ओजोन होल के नाम से भी जानते हैं। ये तो हो गया हमारी ओजोन के बारे में। अब इसकी वजह से जो हमारी यूवी रेज थी उसको ये ओजोन अंदर नहीं आने दे रही थी हमारे अर्थ के अंदर, क्योंकि ये इसको एब्जॉर्ब करके इस कन्वर्जन में हेल्प करी थी। अब क्या होगा, जो यूवी रेज है वो हमारे अर्थ के अंदर आ जाएगी, यूवी रेज जो है वो अंदर आ जाएगी। ठीक है, इसकी वजह से जो हमारे पास स्किन डिजीजेस बढ़ जाएगी, स्किन डिजीजेस, क्योंकि यूवी जो है वो अर्थ के लिए क्या होती है, हमारी जो स्किन होती है ना उसके लिए हार्मफुल होती है। स्किन कैंसर भी कॉज करती है, कैंसर भी कॉज करती है। ठीक है, तो मेन हमें जो हार्म है वो क्या है कि यूवी रेज हमारी अर्थ में अमाउंट उसकी बढ़ जाएगी और स्किन को डैमेज करेगी, जो हमारी स्किन है उस पर इफेक्ट करेगी। ऑप्शंस देखते हैं। The average temperature of earth surface will increase gradually, ये किसकी वजह से होता है, हमारा ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग, तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा। हमसे ओजोन डिप्लीशन की बात पूछी है। Oxygen content of atmosphere will decrease, oxygen content का यहाँ पे कोई फर्क नहीं आ रहा है क्योंकि ऑक्सीजन और ओजोन की जो हम बात करें वो स्ट्रेटोस्फेयर की बात करें, अंदर अर्थ की बात नहीं करें, तो ये भी आंसर नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन देखो, increase amount of ultraviolet radiation will reach the earth. ठीक है, यही एग्जैक्टली मैंने अभी आपको पॉइंट बताया कि जो हमारी increase amount of ultraviolet UV rays है वो क्या हो जाएगी, अर्थ पे ज़्यादा आ जाएगी, जिसकी वजह से स्किन प्रॉब्लम्स हो जाएगी। लास्ट ऑप्शन हमें दे रखा है sea level will rise as a polar caps will gradually melt. ये भी किसकी वजह से होगा, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, टेम्परेचर जब बढ़ जाएगा तब की ये बात है। ठीक है, ऑप्शन थ्री हमारा ozone depletion के लिए एकदम करेक्ट है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।